हे दोस्तों, इस वीडियो में हम Closing Techniques के बारे में जानेंगे कि कैसे प्रॉपर्टी को क्लोज करना है, कैसे उस डील को क्लोज करना है, जो मेन मंत्र होता है हर एक सक्सेसफुल real estate agent का। क्योंकि अगर वो क्लोज नहीं करेगा तो उसे पैसा नहीं मिलेगा, उसका एफर्ट बेकार चला जाएगा। तो उसे क्लोज करना ही होगा in order to get the money, पैसा निकालने के लिए। तो नंबर वन फॉर्मूला है ऑलवेज बी सीटेड। अपने कस्टमर को बिठाना, जरूर बिठाना, खुद भी बैठना। याद रखना, sitting is for closing, standing is for losing. उन्हें बिठाओ, जरूर बिठाओ, फिर बात करो। Second, always present in written. हमेशा अपने ऑफर को रिटर्न में प्रेजेंट करना, पेपर में दिखाना। जस्ट बोलने से काम नहीं बनेगा, आपको दिखाना होगा, रिटर्न में दिखाना होगा, तभी काम बनेगा। Number three, clearly communicate your proposal. आप क्या ऑफर कर रहे हो उसे क्लियर कट बना, कुछ भी छुपाना नहीं। अगर आप एक एजेंट हो तो अपना कमीशन क्लियर कट रखो, उन्हें बताओ कि आप इतना लोगे, हो सके तो साइन भी करवा लो, जिससे कोई भी प्रॉब्लम बाद में ना आए। अपने प्रपोजल को हमेशा क्लियर कट बनाना, क्लियरली कम्युनिकेट कर लेना उस ओनर के साथ या फिर उस कस्टमर के साथ। Number four, always make eye contact. Eye contact हमेशा बना के रखना अपने कस्टमर्स के साथ, क्योंकि इससे आप कॉन्फिडेंट दिखोगे और आप ट्रस्ट वर्दी बनोगे। तो आई कांटेक्ट बहुत जरूरी है। आप में से कुछ लोग कहेंगे कि आई कांटेक्ट मुझे नहीं आता, मैं आई कांटेक्ट नहीं कर पाता। तो आपके लिए मेरा एक सजेशन है, आज से और अभी से आप शुरू कर दो, आई कांटेक्ट करना शुरू कर दो। फैमिली मेंबर्स के साथ आई कांटेक्ट करो, अननोन पर्सन के साथ आई कांटेक्ट करो। यूट्यूब पे एक वीडियो है, जस्ट सर्च करो आई कांटेक्ट ट्रेनिंग, आपको वीडियो मिल जाएगा, आप वहां से आई कांटेक्ट सीख सकते हो। आई कांटेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, आई कांटेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए आपको प्रैक्टिस करना ही होगा। Number five, always have a pen available. हमेशा अपने पास एक पेन, पेन जरूर रखना। ये गलती most of the beginner agent कर देते हैं, वो अपने पास पेन नहीं रखते, वो ढूंढते रहते हैं। जब भी टाइम आता है साइन करने का, वो ढूंढते रहते हैं, जिससे इंप्रेशन बिगाड़ जाता है। तो आप अपने पास एक पेन जरूर रखना क्लोजिंग के टाइम, जिससे फटाक से क्लोज हो सके, क्योंकि उस टाइम पे कस्टमर अपने माइंड को चेंज कर सकता है। इसलिए आप अपने पास हमेशा पेन रखना, जिससे कुछ ही सेकंड के अंदर वो साइन कर पाए। तो ये पांच है रूल क्लोजिंग का, और भी बहुत सारे रूल है, बीस टोटल रूल है। हम पांच पांच करके हर एक रूल को समझ लेंगे। आपको जस्ट इन्हें प्रैक्टिस करना है, खासकर आई कांटेक्ट को, क्योंकि वही आपका कॉन्फिडेंस देगा, आपके बॉडी लैंग्वेज को सुधारने में वो सबसे बड़ा भूमिका निभाएगा।
आपका एटीट्यूड वही बदलेगा। तो आपको आई कांटेक्ट सीखना ही होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम और पांच क्लोजिंग टेक्निक के बारे में जानेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, लाइक इस वीडियो को अगर ये हेल्पफुल रहा तो। मिलते हैं अगले वीडियो में उस क्लोजिंग टेक्निक के साथ। Thank you, take care and be safe.